जाओ यार। आ जाओ आ जाओ उमेश। आ जाओ आ जाओ, यहाँ पे आ जाओ, ठीक है।
सीधा सामने से ना ऐसे ना साहब को ऐसे जूम करके फिर वापस पीछे लेना।
ठीक है ना। आज जो है मोतीमाला केस में जो दो अभियुक्त हैं उनको वाराणसी और बिहार से गिरफ्तार किया गया है और उनको यहाँ पर लाकर माननीय न्यायालय में पेश किया गया है। ये जो मामला है वो मोतीमाला के नाम पर जो फ्रॉड हुआ था दुर्ग कोतवाली थाना क्षेत्र के अंदर उसका है। लगभग 6000 महिलाओं के साथ जो है वो फ्रॉड किया गया था। मोतीमाला देने के नाम पर पच्चीस सौ रुपये लिए जाते थे उनसे और मोती जो है मोती दिए जाते थे और मोती की माला बनाकर वापस देने के लिए उनको पैंतीस सौ रुपये वापस देने का वादा किया जाता था। ये वादा जो है वो वादा खिलाफी किया गया था और लगभग 6000 महिलाओं का पैसा जो है वो लेकर आरोपी जो है वो फरार हो गया था। उसी तारतम्य में जो है पुलिस की टीम को पता चला और उन्होंने तुरंत ही उसमें एफआईआर कर जांच शुरू की थी। इनिशियल जांच में हमें ये पता चला था कि जितने भी दस्तावेज, जितने भी डॉक्यूमेंट्स में, चाहे वो आधार कार्ड हो, चाहे वो किसी भी तरीके का और रेंट एग्रीमेंट या कोई और दस्तावेज हो, तो सारे के सारा दस्तावेज जो था वो फर्जी जो है वो पाया गया था। तो पुलिस को काफ़ी कठिनाई उसके अंदर सामना करनी पड़ी थी क्योंकि कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट नहीं था जो डायरेक्टली अभियुक्त के साथ रिलेट हो पाए। तकनीकी आधार पर भी काम किया गया था, गया था लेकिन किंतु ये पता चला था हमको कि सिम कार्ड भी जो है वो फेक आधार मैंने भी उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्व होकर टेक्निकल टीम को बताया था कि कैसे इसके अंदर वर्कआउट कर सकते हैं। और उस, उसके बाद जो पूरी टीम है वो टीम ने फाइनली एक क्लू निकाला। उस क्लू के बेसिस पे हम अपराधी तक पहुंच पाए थे और जो मेन आरोपी है और साथ में उसका जो साथी था उस तक पहुंचकर उनका जो लोकेशन है वो हमने ट्रेस किया था। तुरंत तुरंत से हमने कुछ दिन पहले एक टीम को निकाला था। हालांकि ये अभियुक्त के द्वारा नेपाल चले जाने की वजह से हमारी टीम जो है वो नहीं जा पाई थी। तो अभियुक्त के वापस आने का वेट कर रहे थे, वापस आया वो और हमारी टीम जो है वो वाराणसी की तरफ निकली थी। तभी हमें पता चला था कि उनका एक साथी जो है वो बिहार की तरफ निकल गया है। तो हमारी टीम को हमें तत्काल से ऑन स्पॉट एक्शन ले, लेकर स्प्लिट करना पड़ा था। टीम गई, एक टीम जो है वो बिहार पटना गई थी, एक टीम वाराणसी गई थी और वहां पर एक्सटेंसिव अपराधी के बारे में पता करने के बाद उनको पकड़ा गया था। अपराधी के पास से काफ़ी चीज़ें बरामद हुई है, उसके पास से एक थार गाड़ी बरामद हुई है, काफ़ी सारे जो फेक आधार कार्ड्स हैं वो बरामद किए गए हैं, फेक डॉक्यूमेंट्स बरामद किए गए हैं, तकरीबन डेढ़ लाख रुपए बरामद किए गए हैं और एक सोने की चेन भी बरामद की गई है। बाकी पैसों के बारे में पूछताछ जो है वो जारी है और अभी जो है अपराधी को माननीय न्यायालय में पेश किया जा रहा है।
Thank you sir.